जय हिंद मेरे प्यारे प्यारे सभी विद्यार्थियों को, मैं हूं जितेंद्र, एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Taiyari plus में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों ये Youth Competition Times की जो मैथ की बुक है, इसके जितने भी चैप्टर दिए गए हैं, मैं ये सारे चैप्टर आपके एग्जाम से पहले कवर करा दूंगा, ये मैं आपसे वादा करता हूँ। हाँ, सबसे पहला चैप्टर हमने परसेंटेज पढ़ा था, इसके बाद हम लोगों का लाभ और हानि चल रहा है, जिसके हम लोगों ने इकतीस नंबर तक के क्वेश्चन सीख लिए। दोस्त इसमें आपको बस ये बस नहीं मान के चलना कि इसमें आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन बस ही सॉल्व कराए जा रहे हैं। इसमें मैं आपको सारे कॉन्सेप्ट सिखाता हूं, जितने भी आपके कॉन्सेप्ट होंगे, जिस जिस चैप्टर में जितने कॉन्सेप्ट हैं वो सारे कॉन्सेप्ट आपको बिल्कुल बेहतरीन तरीके से सिखाता हूं। और जो दोस्तों ट्रिकें होती हैं वो भी मैं आपको साथ में ही बताते चलता चल रहा हूं। तो दोस्त इसमें आपको सब कुछ सीखने को मिल रहा है, तो आप इसको बिल्कुल प्रीवियस ईयर तरीके बिल्कुल से मत पढ़िएगा, आप इसको एक कंप्लीट सिलेबस की तरह पढ़िएगा, क्योंकि इसमें आपका सिलेबस भी कंप्लीट हो जाएगा और प्रीवियस ईयर भी आपका कंप्लीट हो जाएगा। यानी कि आप इसको बोल सकते हैं एक तीर से दो नहीं, तीन नहीं, चार चार निशाने हम लोग कर रहे हैं, क्योंकि कॉन्सेप्ट भी सीख रहे हैं, ट्रिक भी सीख रहे हैं, प्रैक्टिस भी कर रहे हैं और प्रीवियस ईयर भी कर रहे हैं। तो दोस्त बिना टाइम बर्बाद किए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से वीडियो पहले जल्दी से सबसे लोग पहले आप एक बार वीडियो को सभी लोग लाइक कर दीजिए और यार दोस्त चाहने वालों के साथ जल्दी जल्दी वीडियो शेयर करके आ जाइए। फिर हम लोग अपने क्वेश्चन स्टार्ट करें। बिल्कुल बेहतरीन बेहतरीन गजब गजब के कॉन्सेप्ट हैं, आपको मजा आ जाएगी पढ़ के। तो जल्दी से वीडियो को शेयर कर दीजिए। इसके बाद हम लोग बेहतरीन बेहतरीन लाजवाब लाजवाब कॉन्सेप्ट सीखें और हम लोग बिल्कुल मैथ के हीरो बन जाएं। तो I hope दोस्तों आपने अभी तक वीडियो को लाइक और शेयर कर दिया होगा, ये मैं आपसे उम्मीद करके चल रहा हूं। और बिना देरी के हम लोग पहले क्वेश्चन पे आ गए हैं। देखिए इस क्वेश्चन में आपको है बहुत आसान क्वेश्चन, आपको बस इसमें एक चीज का मतलब समझ में आ जाए आप क्वेश्चन कर लेंगे। अब देखिए हम इस क्वेश्चन को करते हैं। देखिए दो समूह हैं, एक समूह ए है और एक समूह बी है। अब दोस्त इन समूहों में कुछ टाइप के लोग हैं, हमने इसमें कुछ राजनेता हैं, कुछ राजनेता हैं, कुछ पुलिस है और कुछ वकील हैं। तो हमने इनको बिल्कुल बेहतरीन तरीके से लिख लिया। अब हमने इनको तीन खाने में डिवाइड कर दिया। अब देखिए जो ग्रुप ए में चालीस, इसको बीच से लाइन ड्रा कर दिया। अब ग्रुप ए में चालीस परसेंट है राजनेता, साठ परसेंट पुलिस है, तो चालीस और साठ सौ हो गया, यानी कि वकील इसमें जीरो होंगे, क्योंकि कोई भी चीज हमेशा और हमेशा सौ परसेंट होती है। यानी कि ग्रुप ए में सौ परसेंट लोग हो गए। समूह बी में पैंतीस परसेंट राजनेता हैं और 40 परसेंट पुलिस है, तो कितना हो गया 40 और 35 75, यानी कि वकील कितने रहे होंगे, 25 परसेंट रहे होंगे। यहां तक कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए। कोई भी चीज हमेशा और हमेशा 100 परसेंट होती है, यानी ग्रुप बी में कुल कितने थे, सब 100 परसेंट थे। 40 परसेंट पुलिस हो गए, 35 परसेंट राजनेता हो गए, तो 25 परसेंट कौन रहे होंगे, वकील रहे होंगे। अब दोस्त कह रहा है समूह ए और समूह बी को एक अनुपात चार में मिलाया जाता है, एक अनुपात चार में मिलाया जाता है, तो नए बनने वाले समूह क्या है? नहीं दोस्त इस क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ी है। हाँ तो इसमें से क्या बोला गया है, इसमें से ये होना चाहिए मेरे हिसाब से, इसमें शायद ये क्वेश्चन है कि राजनेता, इस क्वेश्चन में कुछ मिस्टेक है, इसमें किसी का परसेंट मतलब किन्हीं दो का अनुपात पूछा गया है और इस क्वेश्चन में आगे वो चीज लिखी नहीं गई है, ये जब टाइपिंग करते हुए गलती है। और शायद इसमें पूछा गया मेरे हिसाब से राजनेता और वकील का अनुपात पूछा गया है, मेरे हिसाब से यही पूछा गया है। अब क्वेश्चन करके देखते हैं कि किसका क्या पूछा गया है। तो देखिए और कह रहा है जो ग्रुप ए में समूह ए और समूह बी को एक अनुपात चार मिलाया जा रहा है, इसका मतलब है कि यदि समूह ए से एक आदमी लिया जाएगा तो समूह बी से चार आदमी लिए जाएंगे। बस आपको इतना सा मतलब समझना है, आपसे चाहे जो भी पूछा गया हो आप बिल्कुल आसानी से बता देंगे, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं पड़ेगी। आप समूह ए से यदि एक आदमी लेंगे तो समूह बी से आपको चार आदमी लेना पड़ेगा, एक अनुपात चार का मतलब ये है। अब मैंने मैं इसमें निकाल दे रहा हूं कि मैं राजनेता मैं राजनेता और वकीलों का अनुपात निकाल दे रहा हूं। यानी कि यदि आपने समूह ए से एक आदमी लिया, समूह ए से एक आदमी लिया, तो इससे कितने लेंगे, समूह बी से चार आदमी, ठीक। तो यदि इससे 40 आदमी मैंने समूह ए से ले लिया, मैंने जो राजनेता है वो मैंने 40 समूह ए से ले लिया, तो दोस्त जो समूह बी से राजनेता लेना होगा इसका चार गुना, यानी कितने लेना होगा 160, 40 इंटू चालीस, सॉरी चालीस इंटू चार। अब वकील हैं।
हाँ, अब वकील इससे कितने लिए गए, इसमें तो वकील थे नहीं, एक भी नहीं थे, तो इसमें एक भी नहीं थे, लेकिन इसमें कितने थे, पच्चीस हैं, तो इसमें कितने लेंगे, पच्चीस चौको सौ ले लेंगे। दोस्त इस क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ी है तो मैं क्वेश्चन को एग्जैक्ट समझा नहीं पा रहा हूं, तो I hope आप इस क्वेश्चन को बिल्कुल समझ गए होंगे कि जो भी क्वेश्चन में इसमें पूछा गया हो ना, तो आप बस इससे एक लीजिएगा और इससे चार लीजिएगा, आपका आंसर बिल्कुल बेहतरीन तरीके से आ जाएगा। चलिए हम लोग अपना अगला क्वेश्चन देखते हैं, और ये रहा आपका अगला क्वेश्चन। अनुज एक वस्तु को छह परसेंट के नुकसान के साथ बेच रहा है। दोस्त यदि आपने मेरा पिछला वाला वीडियो देखा होगा तो ये क्वेश्चन आप बिल्कुल विथ इन सेकंड में समझ जाएंगे। मैंने पिछले क्वेश्चन में जब ये बेईमान दुकानदार वाले क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट बहुत बेहतरीन तरीके से एक्सप्लेन किया हुआ है। मैंने उसमें आपको बताया कि जो ये भार होता है वो हमेशा आपके मूल्य का उल्टा होता है। भार जो होता है हमेशा मूल्य का उल्टा होता है। अब जो अनुज को छह परसेंट का नुकसान हो रहा है, अनुज को छह परसेंट का नुकसान हो रहा है, छह परसेंट का मतलब हो गया छह बटे सौ, इसको काट दिया तो ये कितना आया, तीन बटे पचास। यानी कि मेरे दोस्त पचास की वस्तु थी, तीन का नुकसान हुआ, यानी कितने में बेच रहा होगा, सैतालीस रुपए की अनुज वस्तु बेच रहा होगा। अब यहां पर देखिए, परंतु एक किलो की जगह वो 800 ग्राम वजन यूज करता है, यानी कि उसको देना कितना चाहिए, उसको देना चाहिए एक किलो, लेकिन वो दे कितना रहा है, 800 ग्राम दे रहा है। आप इसका रेशियो निकाल लीजिए, तो दो जीरो से दो जीरो काट दीजिए, इसको दो से काटिए तो ये आया पांच और ये आपका आया चार। तो ये दोस्त आपका किसका अनुपात हो गया, ये आपका भार का अनुपात हो गया। यदि ये भार का अनुपात है तो जो इसका प्राइस होगा वो जस्ट क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। क्या हो जाएगा, चार अनुपाते पांच हो जाएगा। इसको हमने अनुपात में नहीं लिया, ठीक। तो ये आपको यहां तक समझ गए। अब देखिए ये उसको दे, देना कितना चाहिए, यानी कि आपका ये क्रय मूल्य था और उसने दिया कितना, आठ सौ, यानी कि आपका विक्रय मूल्य था। तो ये जस्ट उल्टा हो जाएगा, यानी कि आपका क्रय मूल्य चार आ जाएगा, विक्रय मूल्य पांच, यानी कि चार की वस्तु आप पांच में बेच रहे थे। बस दोस्तों आपका क्वेश्चन खत्म हो गया। अब आप क्या करिए, ये जो क्रॉस वाले इनको आपस में काट दीजिए तो ये दस बार गया, और ये अब इनका मल्टीप्लाई करा लीजिए तो ये दस चौको चालीस आएगा और ये सैतालीस इंटू एक कितना आ जाएगा, सैतालीस। यानी कि चालीस की वस्तु आप सैतालीस में बेच रहे हैं, यानी कि आपको कितने का फायदा हो रहा है, सात का। चालीस की वस्तु सैतालीस में बेच रहे हैं तो आपको सात का फायदा हो रहा है। जबकि क्वेश्चन में बोल रहा है कि उसको तीन सौ पचास का लाभ हो रहा है, यानी कि सात का मान किसके बराबर है, तीन सौ पचास के बराबर है। अब दोस्त आप तीन सौ पचास में सात का भाग दीजिए तो कितनी बार जाएगा, सात पाना पैंतीस, यानी कि पचास बार जाएगा। यही पचास आपका हो गया एक का मान। तो आपको क्या ज्ञात करना है, तो उसी वस्तु के एक किलो का लागत मूल्य ज्ञात करना है।
ये दोस्त आपके 40 किलो का लागत मूल्य कितना है, 40। एक का मान आया है 50, तो 40 का मान कितना हो जाएगा, 40 इंटू पचास, यानी कितना हो गया चार, सॉरी इसको पांच को बीस, यानी कि कितना होगा 2000। तो आपका ये 40 किलो का हुआ जो लागत मूल्य थी कितना आ गया 2000। आपको निकालना कितने का है, एक किलो का, तो आप इसमें 40 से भाग दे दीजिए तो ये आपका कितना आ जाएगा 50। यही आपका ए पार्ट आंसर हो जाएगा। तो I hope दोस्तों इस क्वेश्चन में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन पढ़िए, एक घड़ी को 16% मुनाफे से बेचा जाता है। एक घड़ी है, यानी कि मैंने मान लिया कि यदि घड़ी का मूल्य था 100, इसको 16% मुनाफे के साथ बेची जा रही है, यानी कि कितने की बेची जा रही होगी, 16 की, 116 की बेची जा रही होगी। यहां तक किसी कोई दिक्कत नहीं हो जाएगी। यदि ये घड़ी 10 कम दाम में खरीदी जाती, यानी कि जो 90 की खरीदी गई थी, तो अब ये 10% कम दाम में खरीदी जाती, यानी कि कितने खरीदी जाती, 90 की खरीदी जाती। तो दोस्त क्या कह रहा है, तो 14 कम में बेची जाती तो 25% का मुनाफा होता। कितने का मेरे दोस्त मुनाफा होता, 25 का। यदि ये पहले 100 की खरीदी गई, तब जब इसको 16 के लाभ में बेची जा रही थी 16% के, तो ये कितने की बेची जा रही थी, 116 की बेची जा रही थी ये। लेकिन जब इसमें 10% कम हो गया तो ये कितने की बेची जाने लगी, 90 की बेची जाने लगी। जब ये 90 की बेची जाने लगी तो इसमें 25% का क्या होने लगा, 25% का लाभ होने लगा। यानी कि ये कितने की बेची जा रही होगी, तो आप इसको आसानी से बता सकते हैं कि 90 की वस्तु में 25 का लाभ हो रहा है, यानी कि 25% का, यानी कि वस्तु कितने में बेची जा रही होगी, 125 बटे सौ में बेची जा रही। इसको काट दिया तो पांच ये आ गया पांच बटे चार, इसको दो से काटा तो ये कितना आया 45, और ये दो, पैंतालीस दुनाई नब्बे दुनाई कितना आएगा, पैंतालीस दुनाई नब्बे, नब्बे दुनाई एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी और, और साढ़े बाईस, यानी कि एक सौ, हाँ, एक सौ अस्सी में आप जोड़िए बाईस दशमलव, आप सीधे सीधा मल्टीप्लाई कराइए इसका, तो ये देखिए ये आएगा, इसको दो से और काट दीजिए तो ये आएगा बाईस दशमलव पाँच, इसका मल्टीप्लाई कराइए तो बाईस पंच एक दस, यानी कि आएगा आपका एक सौ बारह दशमलव पाँच। यानी कि जब पच्चीस परसेंट का लाभ हो रहा था तो नब्बे की वस्तु एक सौ बारह दशमलव पाँच में बेची जा रही। पहले दोस्त ये वस्तु कितने की बेची जा रही थी, पहले ये वस्तु 116 की बेची जा रही थी, अब ये वस्तु 112.5 की बेची जा रही है, यानी कि कितने का नुकसान हो रहा है, ये कितने कम में बेची जा रही है, 3.5 के कम में बेची जा रही है। जबकि क्वेश्चन बोला 3.5 के कम में नहीं, 14 के कम में बेची जा रही है। तो I hope आप इसको समझ गए होंगे, यहां तक किसी को कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। एक बार मैं फिर से चीजों को समझा दूं। 100 की वस्तु पहले 116 में बेची जाने लगी, जब 10% दाम कम हो गया, यानी कि जब 90 की बेचने लगे तो आपको 25% का मुनाफा होने लगा, यानी कि 90 को जब 25% के मुनाफे के साथ बेचेंगे तो 112.5 में बेचेंगे। पहले आप 116 की बेच रहे थे, 116 की, अब बारह, 112.5 की बेचने लगे तो आपको कितने का नुकसान हुआ, 3.5 का। 116 में 112.5 घटा दिया, जबकि क्वेश्चन बोला कि 14 का नुकसान हो रहा है साफ साफ। अब आप इसको हल कर लीजिए, तो यहां से आप एक का मान निकालिए आसानी से, ये आएगा चौदह बटे तीन दशमलव पाँच, ये दशमलव ऊपर हटाए तो एक जीरो ऊपर लग जाएगा, और पैंतीस दुनाई सत्तर दुनाई एक सौ चालीस, यानी कि एक का मान आपका आ गया चार। तो आपको घड़ी की लागत कीमत बतानी थी और आपकी लागत कीमत थी सौ, एक का मान आया चार, तो सौ का मान कितना हो जाएगा चार सौ। यही आपका बी पार्ट आंसर हो जाएगा। तो I hope आप इस क्वेश्चन को बिल्कुल बेहतरीन तरीके से सीख गए होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। कह रहा है एक व्यापारी एक वस्तु के प्रारंभिक विक्रय मूल्य को दुगना कर देता है, यदि जो प्रारंभिक लाभ है उसके कितना है, जो प्रारंभिक लाभ है वो बीस परसेंट है। मेरे दोस्त मैंने मान लिया कि वस्तु का जो सीपी था यानी कि क्रय मूल्य सौ था, बीस परसेंट का लाभ था, यानी कि इस वस्तु को आप बीस के फायदे में बेच रहे हैं, यानी कि सौ की वस्तु आप उसको बीस के फायदे में बेच रहे हैं, यानी कि मेरे दोस्त आप इस वस्तु को कितने की बेच रहे होंगे, एक सौ बीस की बेच रहे होंगे। मेरे किसी भी भाई और बहन को इसमें दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। अब मेरे दोस्त आप कह रहा है जो प्रारंभिक विक्रय मूल्य हमारा एक सौ बीस, अब इस प्रारंभिक विक्रय मूल्य को दोगुना कर दिया गया, यानी कि जो एक सौ बीस का बेच रहे थे आपने इसका दोगुना कर दिया, यानी कि आप इसको कितने में बेचने लगे, एक सौ सॉरी दो सौ चालीस में बेचने लगे। जब आप कह रहा है तो दोगुना करने के पश्चात नया लाभ प्रतिशत कितना होगा, यानी कि सौ की वस्तु आप दो सौ चालीस में बेचने लगे तो आपको कितने का फायदा हुआ, तो आप कहेंगे बिल्कुल आसानी से बता लेंगे कि सर सौ की वस्तु दो सौ चालीस में बेच रहे हैं, यानी कि एक सौ चालीस का हमें फायदा हो रहा है। मैं पूछूंगा कितने में, तो आप कहेंगे सौ में, परसेंटेज निकालना है तो इंटू सौ करा दिया, सौ से सौ कैंसिल, तो यही आपका एक सौ चालीस परसेंट डी पार्ट आंसर आ जाएगा। तो I hope आप इस क्वेश्चन को भी बेहतरीन तरीके से सीख गए होंगे। चलिए आप अगला क्वेश्चन पढ़िए, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, कोई भी दिक्कत वाली बात आपको नहीं होनी चाहिए।
अब देखिए इस क्वेश्चन को ना आप बिल्कुल कॉमन सेंस से जनरल तरीके से बिल्कुल यूं आपको चुटकियों में कर देना चाहिए इस क्वेश्चन को। आपको देखिए मैं आपको समझाता हूं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आराम से चीजों को समझ लीजिएगा। एक किसान ने पैंतालीस रुपए में दो बकरियां खरीदी खरीदी है पैंतालीस सौ में दो बकरी खरीदी। इसका मतलब है उसने देखिए कुछ नहीं दिया कि एक बकरी को कि, मतलब अलग अलग खरीद रहा है कि कैसे खरीद रहा है। जब कुछ ना दे तो आपको सिंपल सा मान लेना है कि वो बकरी दोनों सेम रेट में खरीदी गई, यानी कि आपका जो दोनों बकरियों का जो क्रय मूल्य है वो सेम है। दोनों बकरियों का आपका जो क्रय मूल्य है वो सेम है। आप कह रहा है एक बकरी को 27% के लाभ पे बेच रहा है, एक बकरी को 27% के लाभ पे बेच रहा है, तो आप इसको यदि हाँ तो कह रहा है दूसरे को कितने परसेंट नुकसान में बेचना चाहिए। अब देखिए जब दोनों का क्रय मूल्य सेम है ना और एक को 27% लाभ पे बेच रहा है और उसको जो टोटल हो रहा है ना, ना तो उसको लाभ हो रहा ना तो उसको नुकसान हो रहा है, यानी कि उस दूसरे को उसको कितने परसेंट के हानि में बेचना पड़ेगा, 27% की हानि में बेचना पड़ेगा। यही आपका सी पार्ट आंसर हो जाएगा। अब यदि आप इसको बिल्कुल बेहतरीन तरीके से और अभी आपकी ये चीजें नहीं समझ में आई तो इसको आप एक एग्जाम्पल से करिए। मैंने मान लिया कि एक बकरी का मूल्य है सौ रुपए, मैंने मान लिया कि एक बकरी का मूल्य है सौ रुपए, तो दूसरी बकरी का ही मूल्य सौ रुपए होगा क्योंकि दोनों बकरियों का तो मूल्य सेम है। आपने पहले को एक सौ सॉरी सत्ताईस परसेंट के लाभ पे बेचा, यानी कि आपने पहली बकरी को एक सौ सत्ताईस रुपए में बेचा, आपने पहली बकरी को एक सौ सत्ताईस रुपए में बेचा। अब आपने दोनों बकरियां खरीदी कितने की थी, तो आपने दोनों बकरियां पहली सौ की और दूसरी सौ की, यानी कि आपने दोनों बकरियां कितने खरीदी थी, दो सौ की ही खरीदी थी, दो सौ की ही खरीदी थी। क्वेश्चन बोला ना तो आपको लाभ हुआ ना तो आपको हानि हुई, यानी कि आपने जितने की बकरियां खरीदी थी उतने की ही बेच दिया, यानी कि आपने दो सौ की बकरियां खरीदी थी तो आपने दो सौ की ही बकरियां बेच दी। यहां तक कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए। आप पहली आपने एक सौ सत्ताईस की बेच दी, अब आपने पहली एक सौ सत्ताईस की बेच दी और दोनों बकरियां आप दो सौ में बेच रहे हैं, तो दूसरी को आप बिल्कुल आसानी से नहीं बता सकते हैं कि तिहत्तर में बेच रहे होंगे। दो सौ में एक सौ सत्ताईस घटा देंगे दूसरी बकरी का मूल्य आ जाएगा, तो आप दूसरी बकरी को कितने बेच रहे हैं, तिहत्तर में बेच रहे हैं, यानी कि आप सौ की वस्तु तिहत्तर में बेच रहे हैं तो आपको कितने का नुकसान लग रहा है, सत्ताईस का। कितने मेरे दोस्त, सौ में। परसेंटेज बताना है तो सौ का गुणा सौ से सौ कैंसिल, तो आपका ये सत्ताईस परसेंट आ गया। अब मैं समझ रहा हूं कि अब आपको ये और भी बेहतरीन तरीके से क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो मेरे दोस्त आज के बाद आपको याद रखना है।
आज के बाद आपको याद रखना है, यदि क्रय मूल्य सेम है ना, यदि क्रय मूल्य दो चीजों का सेम है तो जो आपका लाभ है, आप बोल रहा है कि लाभ और ना तो लाभ हो रहा ना तो हानि हो रही, तो यानी कि आपको जितने परसेंट का पहले में यदि लाभ हो रहा है तो दूसरे में आपको उतने ही परसेंट की हानि होगी। यदि आपको जितने में पहले परसेंट की हानि हो रही है तो दूसरे में उतने परसेंट का आपको लाभ होगा, जस्ट उल्टा होगा। तो आई होप आप इस चीज को बिल्कुल बेहतरीन गजब और लाजवाब तरीके से सीखे होंगे। चलिए अब मैं अगला क्वेश्चन पढ़िए। अगला क्वेश्चन में कुछ नहीं बोल रहा, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है। एक व्यापारी लागत मूल्य पर लाभ प्रतिशत की गणना करता है। एक व्यापारी है जो लागत मूल्य में यानी कि सीपी में लाभ प्रतिशत की गणना करता है। एक अन्य व्यापारी है जो बिक्री मूल्य पर लागत मूल्य की गणना करता है। किसमें करता है मेरे दोस्त? बिक्री मूल्य में लागत मूल्य गणना करता है, कोई दिक्कत नहीं है। यदि दोनों बेचे गए हों, कितने में? यदि दोनों बावन सौ रुपए में बेचे गए हों, यानी कि मेरे दोस्त जो पहला है वो भी बावन सौ में ही बेचा जा रहा है और जो दूसरा है वो भी बावन सौ रुपए में ही बेच रहा है। यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं हो जाएगी। दोनों का कितने परसेंट का लाभ का दावा करते हैं? दोनों तीस परसेंट के लाभ का दावा करते हैं। लेकिन बस कंडीशन इतनी सी है कि ये अपना सीपी में लागत मूल्य में लाभ कमा रहा है और ये किस पे गणना कर रहा है? ये क्रय मूल्य में गणना, सॉरी विक्रय मूल्य में गणना कर रहा है। यानी कि ये जो दूसरा वाला है इसने क्या किया, इसने अपना लाभ निकालने के लिए सीधा सीधा बावन सौ का तीस परसेंट निकाल लिया। और बावन सौ का तीस परसेंट निकालना तो मैंने आपको परसेंटेज में बहुत आसान तरीके से सिखा रखा है कि एक अंक बाद दशमलव लगा दीजिए तो हो जाएगा दस परसेंट का मान, यानी कि दस परसेंट का मान आपका आ गया पाँच सौ बीस। तीस परसेंट का मान चाहिए तो आप इसमें तीन का मल्टीप्लाई करा दीजिए तो पांच तीन पंद्रह सौ साठ आ जाएगा। यानी कि जो पहले ने लाभ कमाया वो कितना कमाया, पंद्रह सौ साठ। अब दूसरे का लाभ निकाल लेते हैं। दूसरा किसमें लाभ कमा रहा है, सीपी पर, यानी तीस परसेंट को पहले फ्रैक्शन में बदला तो तीन बटे दस, यानी कि ये आपका क्या है सीपी और ये है आपका लाभ। यानी कि दस की वस्तु में आप तीन का लाभ कमा रहे हैं तो आप वस्तु को कितने की बेच रहे होंगे, तेरह की बेच रहे होंगे। जबकि क्वेश्चन में कह रहा है कि मतलब वो तेरह की नहीं बेच रहा, पहला दुकानदार कितने की बेच रहा है, बावन सौ की। यानी कि आप तेरह सौ में बावन सौ में तेरह का भाग दीजिए तो कितना आएगा, ये चार सौ आ जाएगा। यानी कि एक का मान आ गया आपका चार सौ, तो आपका सीपी था दस, तो।
सीपी निकालने के लिए 10 में 400 का मल्टीप्लाई करा देंगे तो आपका सीपी कितना आ जाएगा? 4000। आपका सीपी कितना आ गया? 4000। आप इसमें 40 का मल्टीप्लाई करा दीजिए, यानी कि आप 4000 की वस्तु 5200 की बेच रहे थे तो पहले व्यापारी को कितने का लाभ हो रहा है? 1200 का। तो पहले को 1200 का, दूसरे को 1560 का, तो दोनों का लाभ कितना हो गया? 7 और ये 2, यानी कि दोनों को 2760 का लाभ हुआ। यही आपका ए पार्ट आंसर हो गया। तो दोस्त ज्यादा कुछ इस क्वेश्चन में था नहीं, तो आई होप आप इस क्वेश्चन को बेहतरीन तरीके से सीख गए होंगे। तो दोस्तों मिलते हैं अपने अगले वीडियो पर, तब तक के लिए बस इतना ही। आई होप दोस्तों आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए यदि आप पहली बार आए। तो बस मिलते हैं अपने अगले वीडियो पर, तब तक के लिए जय हिंद।